नेशनल हाईवे 25 चंडिगड मनाली पर स्वारगाड से एक किलोमेटर दूर नालियां स्थान पर दो ट्रक HP 11A 4045 और HP 24C 3849 में आमने सामने जोरदार टक्कर हो गई इस हादसे में दोनों ट्रकों के चालक गंभी रूप से घायल हुए टकर इतनी भयंकर थी कि दोनों ट्रकों के ड्राइवर बुरी तरह से अंदर ही फस गए जिन्हें स्थानिये लोगों पुलिस वबाहन चालकों की सहायता से कड़ी मशकत के बाद बाहर निकाला गया और एक चालक को 108 एंबुलन्स के माध्यम से नाला गर ले जाया गया तो वहीं बाद में निकाले गए चालक को पुलिस की गारी में CHC स्वारगाट ले जाया गया लेकिन CHC पर ताले लटके हुए थे क्योंकि CHC स्वारगाट सारे 9 बजे खुलता है बाद में उसे नैना देवी की एंबुलन्स से नाला गर ले जाया गया है घायलो की पहचान सतनाम सिंग उम्र 29 साल से पुत्र हरजीत सिंग गाउं सजमौर डाग घर गंगुवाल तहसिल अनंदपोर साहिब जिला रोपर पंजाब जब की दूसरे चालक की पहचान शरीफ मुहम्मद पुत्र निका गाउ साई डाग घर लुनस तहसिल नाला गर जिला सिलन के रूप में हुई है हाथसे के बाद सड़क के दोनों और लंबा जाम लग गया था जिसे पुलिस ने कड़ी मशकत के पर खुलवाया है हिमाचिल प्लस न्यूज के लिए स्वारगाट से रजेंदर ठाकुर की रिपोर्ट